डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो धनु यानी कि सेजिटेरियस के लिए एक अत्यंत महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि यह वीडियो है धनु के जून 2023 के मासिक राशिफल के बारे में। कैसा रहेगा धनु के लिए आने वाला महीना? जो मेरा मासिक राशिफल होता है वो जीवन की प्रमुख चीज़ों पर आधारित होता है, जैसे कि सामान्य विश्लेषण, career, business, income, investment, love life, married life, students और सेहत, और वीडियो के अंत में कुछ आसान उपाय। कहाँ से देखिए राशिफल, हर बार समझाने की चेष्टा रहती है मेरी कि लग्न राशि से और चंद्र राशि से टेक्निकली अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते। आपके ऊपर है कहाँ से आप ऑब्जर्व करना चाहते हैं। मेरा हमेशा से मानना है कि अगर आपको अपना लग्न पता है तो लग्न से देखेंगे तो हमेशा रिलेटेबल और अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। जिनको अपना लग्न नहीं पता वो चंद्र राशि से ऑब्जर्व कर सकते हैं गाइडेंस के लिए। तो शुरुआत करते हैं इस महत्वपूर्ण राशिफल का सामान्य विश्लेषण के साथ। शुरुआत सामान्य विश्लेषण से करेंगे। सबसे पहले लग्न को देखेंगे। लग्न पर बृहस्पति का प्रभाव रहेगा। प्रथम स्थान पर पूरे महीने, बल्कि पूरे महीने के आने वाले लंबे अरसे तक बृहस्पति महाराज की नवम दृष्टि रहेगी। हर ग्रह की जो अलग अलग दृष्टियां होती हैं उसका अलग अलग मान्य होता है। मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, लेकिन बृहस्पति महाराज की जहाँ पे नवम दृष्टि पड़ती है उस स्थान को सौभाग्य प्राप्त होता है, वहाँ पे भाग्य का साथ मिलता है। और ये जो नवी दृष्टि है ये आपके लग्न पर ही पड़ रही है, यानी कि अब भाग्य का साथ आपको मिलना शुरू होगा। इसके साथ ही ये जो लग्न में राशि पड़ती है यानी कि धनु राशि, वो स्वयं बृहस्पति की है। जब भी कोई भाव का स्वामी उस भाव को देखता है तो उस भाव को स्ट्रांग बनाता है, यानी कि आपका लग्न बहुत स्ट्रांग है और धीरे धीरे करके इस महीने से आपको उसके सकारात्मक रिजल्ट देखने को मिलेंगे। इससे पहले क्या था कि सूर्य कुछ समय तक बृहस्पति के साथ थे, बुध वक्री थे, गुरु चांडाल योग तो खैर अच्छा होता है आज के जीवन के लिए, मैं कई बार बता चुका हूँ, लेकिन बृहस्पति का जो स्वभाव था या प्रभाव था वो खुलकर सामने नहीं आ रहा था। अब क्योंकि कुछ अरसा भी हो गया है बृहस्पति महाराज को आपके लिए मेष में आए हुए, यानी कि पंचम स्थान में आए हुए, तो ये महीना है जहाँ पे बृहस्पति महाराज अपना खुल के प्रभाव दिखाएंगे। और बृहस्पति कई चीज़ों के कारक है, धन हो गया, सौभाग्य हो गया, संतान हो गया, कई चीज़ों के कारक है। तो उन सब चीज़ों में आपको अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, यानी कि आपका धन बढ़ेगा, भाग्य बढ़ेगा, सौभाग्य बढ़ेगा, धर्म के प्रति रुचि बढ़ेगी और संतान प्राप्ति के लिए भी पूरा महीना काफ़ी शुभ है, काफ़ी श्रेष्ठ है। क्योंकि बृहस्पति आपके लिए चौथे घर के भी स्वामी हैं, तो ये भी बता रहा है कि ये महीना प्रॉपर्टी आदि के लिए भी बहुत अच्छा है। अगर आप घर, वाहन आदि खरीदना चाहते थे उसके लिए महीना बहुत अच्छा, बहुत श्रेष्ठ रहेगा। आपकी माता जी को भी इस महीने किसी ना किसी तरह का धन लाभ हो सकता है।
एक और ग्रह जिसका प्रभाव लग्न पर आएगा वो है सूर्य महाराज। सूर्य महाराज 14-15 तारीख के आसपास अपना राशि परिवर्तन करेंगे और आपके सप्तम भाव में आ जाएंगे। क्योंकि सूर्य भाग्य स्थान के स्वामी हैं, सप्तम में आकर राजयोग बनाएंगे और लग्न को देखेंगे, यानी कि ये महीना बहुत भाग्यकारी है। क्योंकि एक तो बृहस्पति पूरे महीने देखेंगे, भाग्य स्थान के स्वामी का भी दृष्टि चौदह पंद्रह तारीख के बाद आपके लग्न पर आ जाएगी, यानी कि भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा। और जब भाग्य का साथ मिलता है तो साधारण जिंदगी भी सफल हो जाती है। तो ये महीना कहीं ना कहीं अपने जीवन को सफलता की ओर लेके जाने का अवश्य है। सप्तम भाव आपके पब्लिक रिलेशन का भी होता है, पब्लिक इमेज का भी होता है। और क्योंकि हम सूर्य की बात कर रहे हैं, वह लोग जो पॉलिटिक्स में एंटर करना चाहते थे, पॉलिटिक्स में अपना नाम बनाना चाहते हैं या फिर सोशली अपना नाम बनाना चाहते हैं, उनके लिए 14-15 तारीख के बाद का समय बहुत अच्छा है। आपको कुछ ना कुछ अच्छा मौका बन सकता है अपनी इमेज को पॉपुलर करने के लिए। क्योंकि सूर्य सरकार के भी कारक है। अगर आपका कुछ सरकारी कार्य अटक रहा था तो बहुत संभावना है कि आप महीने के मध्य भाग के बाद उसमें कुछ ट्राई करेंगे तो चीज़ें हो जाएंगी। लेकिन यहाँ पे मैरिड लाइफ में थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, उसके बारे में बात करेंगे उस सेक्शन में, क्योंकि सूर्य जब भी सप्तम में आते हैं मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स लेकर आते हैं। एक और ग्रह जिसका थोड़े समय के लिए प्रभाव लग्न पर रहेगा वो है बुध। बुध 24 तारीख को आपके सप्तम भाव में आ जाएंगे और कुछ समय के लिए आपके, यानी कि कुछ दिनों के लिए आपके लग्न को देखेंगे। अच्छी चीज़ ये है कि बुध राजयोग और पंच महापुरुष योग बनाकर बैठेंगे और बुध क्योंकि दसवें घर के स्वामी हैं, कार्य क्षेत्र में कुछ दे सकते हैं अच्छा, लेकिन बुध आपके लिए बाधक ग्रह बन जाते हैं, क्योंकि जो भी द्विस्वभाव लग्न होते हैं उनका जो सप्तम भाव होता है उनका बाधक भी होता है। तो कुछ कार्य आपके महत्वपूर्ण अटक सकते हैं कार्य क्षेत्र में, पर्सनल लाइफ में चौबीस तारीख के बाद, लेकिन कुछ ना कुछ अच्छा भी यहाँ पे बुध देके जाएंगे। हर ग्रह अच्छा और बुरा दोनों ही प्रभाव देता है, वो हमें समझना पड़ता है कि वो किस तरह का प्रभाव देगा। लग्न के स्वामी पे भी थोड़ी सी नजर डालते हैं। लग्न के स्वामी आपके बृहस्पति महाराज हैं और वो गुरु चांडाल योग बनाकर पंचम स्थान में बैठे हैं। आइडियाज़ की कमी नहीं आ रही होगी, आइडियाज़ बहुत आ रहे होंगे। शनि की दृष्टि भी है, तो बस यही कहूँगा कि अपनी ओवर थिंकिंग पर बहुत कंट्रोल कीजिएगा, क्योंकि ये महीना वो है जहाँ से आपका एक नया पर्सपेक्टिव शुरू हो सकता है, नया सोचने का तरीका शुरू हो सकता है। लेकिन जैसा मैं कई बार बता चुका हूँ, धनु ये ऐसे लोग हैं जिनके अंदर एंग्जाइटी की कोई कमी नहीं होती, ओवर थिंकिंग की कोई कमी नहीं होती। तो जब पंचम भाव इतना एक्टिवेट हो जाता है तो ये ओवर थिंकिंग बहुत एग्जैजरेटेड वे में आगे बढ़ाते हैं, बहुत ज़्यादा हो जाती है और ये अपने ऊपर ही कंट्रोल नहीं करता करते। व्यर्थ की चिंताएं बहुत होंगी, लोगों पर शक करना शुरू कर देंगे और उसके कारण आपसी संबंधों में विकार आ सकते हैं। शनि की दृष्टि भी रहेगी, इसीलिए अपने पर्सनल लाइफ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। एक जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ इस महीने होने वाली है सभी के लिए वो है शनि महाराज का वक्री होना। प्रयास करूंगा कि इस टॉपिक पे अलग से वीडियो बने, आ, लेकिन शनि क्योंकि आपके तीसरे भाव में वक्री हो रहे हैं और शनि का तीसरे भाव में होना भी अच्छा होता है, तो ये समय आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। सत्रह तारीख को शनि महाराज वक्री होंगे, साहस पराक्रम सब कुछ बढ़ेगा, जीवन में एक नई उम्मीद जागेगी, जीवन को आगे लेके जाने के लिए मदद मिलेगी और अपने प्रयासों से आप बहुत कुछ अर्जित करेंगे। लेकिन ध्यान ये देना है कि तीसरे भाव में वक्री हो रहे हैं तो 17 जून के आसपास अपने कम्युनिकेशन पर ध्यान देना है, अपने भाई बहनों के साथ संबंधों पर ध्यान देना है और इसके साथ ही अगर आप वाहन चलाते हैं बहुत ध्यान दीजिएगा, क्योंकि चौथे से बारहवें में एक बड़ा ग्रह वक्री हो रहा है तो एक्सीडेंट के या वाहन दुर्घटना के योग बन जाते हैं। तो इन चीज़ों का आपको अवश्य ध्यान देना है। मंगल शुक्र की युति अष्टम में बनी रहेगी, ये बहुत अच्छी है क्योंकि ये अचानक से धन देता है, क्योंकि ये स्थान दसवें से ग्यारहवां स्थान है। कार्य क्षेत्र में अचानक से कोई नया काम दिया जा सकता है आपकी, जिसमें फाइनेंशियल ग्रोथ भी होगी और अदरवाइज भी आपके करियर की ग्रोथ हो सकती है। पॉजिटिव्स इस महीने के क्या हो सकते हैं? धन के स्वरूप में ये महीना बहुत अच्छा दिख रहा है, ऐसा लगेगा धन बढ़ेगा, कुछ कंफ्यूजन चल रही थी वो दूर होगी, अथॉरिटी रहेगी पूरे अपने जीवन में, एक बैलेंस भी आप लाने का प्रयास करेंगे पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में, अधिकतम दिनों में उसमें सक्सेसफुल हो जाएंगे। यात्रा के बहुत अच्छे योग बन रहे हैं, धार्मिक यात्रा करनी पड़ सकती है, करने के योग बन रहे हैं, या किसी और यात्रा पे भी आप जाएंगे शायद। और इसके साथ ही इस महीने आपको बहुत अच्छी गाइडेंस भी किसी से प्राप्त होगी। कोई ऐसा व्यक्ति जो आपकी कोई चिंता दूर कर देगा, ऐसा व्यक्ति का आपके जीवन में आगमन हो सकता है, या ऑलरेडी कोई ऐसा व्यक्ति आपके जीवन में हो जो आपको थोड़ी राह दिखाएगा, गाइडेंस दिखाएगा। तो ये महीना अच्छा दिख रहा है। नेगेटिव पॉइंट्स क्या हो सकते हैं? आप बहुत जजमेंटल रहेंगे इस महीने, आ, उसके कारण थोड़ी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं प्रोफेशनल एवं पर्सनल लाइफ में। कभी-कभी आपको जीवन एक बंधन की तरह लगेगा और वहाँ पे कुछ गलत निर्णय आप ले सकते हैं। जल्दबाजी बहुत रहेगी इस महीने, वो अवश्य आपको नुकसान देगी और कभी-कभी डिप्रेसिंग सी फीलिंग आ जाएगी। ये महीना में भी इमोशनली आपके लिए बहुत स्टेबल नहीं रहेगा, बाकी सारी चीज़ें अच्छी चलें, इमोशनली ये मही-, ये महीना थोड़ा सा नकारात्मक रहेगा। कारण क्या है कि आपका चौथा घर भी अभी पाप कर्तरी योग में है, तो कभी-कभी बहुत डिजेक्टेड से, बहुत डिप्रेसिंग से आप, आपका व्यक्तित्व हो जाएगा। उन चीज़ों पे कंट्रोल कीजिएगा, अदरवाइज़ ये महीना आपके जीवन को आगे ही लेकर जाने वाला है। करियर की तरफ चलते हैं। अ, वैसे तो ये महीना अच्छा दिख रहा है। अ, आपके जो दसवें स्थान के स्वामी है बुध, वो इस महीने दो बार राशि परिवर्तन करेंगे। अ, वैसे बुध एक महीने में दो बार सामान्य तौर पर राशि परिवर्तन कर लेते हैं, अगर वो वक्री नहीं होते या अगर उनकी गति में कुछ बदलाव नहीं आते तो, क्योंकि हर दो सवा दो हफ्ते में उनका राशि परिवर्तन जो उनकी सामान्य गति होती है उसके हिसाब से हो जाता है। क्योंकि पिछले कुछ समय से वक्री चल रहे थे और वो दसवें घर के स्वामी हैं, तो हो सकता है कार्य क्षेत्र में स्टैग्नेशन आ गया हो, आपका प्रमोशन की बात चल रही हो एकदम रुक गई हो, या इवन प्रमोशन हुआ हो तो शायद प्रोबेशन के साथ हुआ हो, प्रमोशन हो भी गया हो तो मे बी अभी भी कुछ उसमें क्लैरिटी नहीं हो, या फिर नॉर्मल आप काम कर रहे हो उस पर कार्य आपके बहुत अटक रहे हो। इस महीने से चीज़ें ठीक होना शुरू हो जाएंगी। कारण क्या है कि बुध जो लंबे अरसे से मेष में थे, जो आपके, आपका पंचम स्थान है लग्न से और दसवें से अष्टम स्थान है, दसवें से अष्टम है यानी कि कार्यक्षेत्र में कुछ उलझने भी आ रही होंगी, अनसर्टेनिटीज़ भी आ रही होंगी। लेकिन ये महीना है जहाँ पे बुध के राशि परिवर्तन के कारण आपके कार्य क्षेत्र में सकारात्मकता आएगी। पहले सात जून को वो आपके छठे भाव में आ जाएंगे और क्योंकि छठा भाव अर्थ त्रिकोण का स्थान है, भले ही काम का प्रेशर आपके ऊपर ज़्यादा रहे, आप बहुत अच्छी तरह से चीज़ों को हैंडल कर लेंगे। यहाँ पे सात तारीख से चौदह तारीख तक बुध आदित्य योग भी रहेगा, यानी कि कार्य क्षेत्र में आपकी कार्यकुशलता भी रहेगी, बुद्धिमत्ता भी रहेगी, नई चीज़ों को आप कर पाएंगे। तो यहाँ से दिख रहा है कि आपका करियर आगे बढ़ेगा। और 24 तारीख को तो जो दसवें घर के स्वामी हैं बुध, वो अपनी ही राशि में सप्तम भाव में आ जाएंगे, राजयोग पंच महापुरुष योग बनाएंगे और ये सप्तम भाव है, यानी कि आपको रिकॉग्निशन भी प्राप्त हो सकता है। तो ये महीना जैसे जैसे आगे बढ़ेगा कार्यक्षेत्र में आपके लिए अच्छा रहेगा। लेकिन एक और चीज़ का ध्यान रखना है, मैं हमेशा कहता हूँ ज्योतिष को कई प्रोस्पेक्टिव से देखना चाहिए। आपका जो सप्तम भाव है, द्विस्वभाव जो भी लग्न होते हैं तीन छः नौ बारह, उनके जो सप्तम भाव है वो उनका बाधक भी होता है। तो 24 तारीख के बाद भले ही आपके साथ कुछ अच्छा हो, आपको रिकॉग्निशन मिले, बाधक स्थान भी आपका एक्टिवेट हो गया, यानी कि आपका कुछ कार्य अटक सकता है, बड़ा कार्य, या फिर आपकी पब्लिक इमेज को, आपकी गुडविल को थोड़ा आपके जो आसपास के लोग हैं, कलीग्स आदि हैं, वो ख़राब करने का प्रयास करेंगे। तो अगर कुछ अच्छा होता है, ज़्यादा बहक मत जाइएगा, हमेशा से सचेत रहिएगा, अदरवाइज़ ये महीना अच्छा है। शनि भी वक्री हो रहे हैं और वो क्योंकि शनि आपके दसवें स्थान से छठे में वक्री हो रहे हैं, लग्न से तीसरे में, साफ बताता है कि इस महीने आपको अपने कलीग से बहुत ध्यान पूर्वक रहना है, किसी पे ज़्यादा विश्वास मत रखना, किसी को अपना काम मत सौंपना, किसी की ज़्यादा हेल्प मत लीजिएगा और अपने कम्युनिकेशन पे आपको कार्यक्षेत्र में बहुत ध्यान देना है। दसवें से ग्यारहवें स्थान में यानी कि लग्न से अष्टम में मंगल शुक्र की युति ये बताता है कि अचानक से धन का लाभ आपको कार्यक्षेत्र में हो सकता है। महीने के पॉजिटिव्स क्या हैं? भले ही थोड़ा सा सडन रहे ये महीना, यानी कि अचानक से आपको कुछ नए काम दिए जा सकते हैं, लेकिन आप उनको हैंडल कर लेंगे और आगे बढ़ेंगे। कॉन्फिडेंस वापस आता हुआ दिख रहा है बुध की जर्नी के कारण, बुध के राशि परिवर्तन जो होंगे उनके कारण। और धन के स्वरूप में तो मैं बता ही चुका हूँ, ये महीना बहुत अच्छा है। जो सरकारी काम करते हैं उनके लिए तो महीना बहुत अच्छा रहेगा। कुछ रुका हुआ पैसा था, इंसेंटिव्स का पैसा था, एरियर का पैसा था, वो वापस आ सकता है। और जिनकी प्रमोशन अटकी हुई थी, कुछ ना कुछ उसके संबंध में भी अच्छा हो सकता है। और जैसा मैंने कहा, बहुत प्रोडक्टिव कार्य आप इस महीने अपने कार्य क्षेत्र में कर पाएंगे। नेगेटिव क्या हो सकता है? कभी-कभी डुअलिटी बहुत रहेगी आपके सोचने के तरीके में, जहाँ पे जो लोग ऐसा कुछ काम करते हैं जहाँ पे डिसीजंस बहुत लेने पड़ते हैं, अगर आपके पास एग्जीक्यूटिव पावर्स हैं, अगर आपको डिसीजंस बहुत लेने पड़ते हैं, वहाँ पे थोड़ी गड़बड़ आपसे हो सकती है। आप बिना सोचे समझे कहीं पे साइन कर देंगे और प्रॉब्लम होगी। और इसके साथ ही आपके इस महीने वाद विवाद काफ़ी होंगे, वो आपके बॉसेस से भी हो सकते हैं क्योंकि शनि की दृष्टि नवम पर भी है, और कलीग से भी हो सकते हैं। ये चीज़ें थोड़ा कार्यक्षेत्र में तंग करेंगी। अगर आप ट्रैवल, टूरिज्म, कंसल्टेशन, बैंकिंग, फाइनेंस, इंश्योरेंस या फिर सरकारी कोई जॉब करते हैं तो गवर्नमेंट से इन्वॉल्व कुछ काम करते हैं, तो ये महीना आपके लिए ओवरऑल तो अच्छा रहेगा। बिजनेस की तरफ चलते हैं। बिजनेस के लिए भी महीना ओवरऑल ठीक है। सप्तम भाव बिजनेस के लिए देखा जाता है। अब सप्तम से जो त्रिकोण स्थान है ये इस महीने तीनों भाव एक्टिवेट होने वाले हैं। सप्तम से त्रिकोण स्थान कौन से बने? तीन सात ग्यारह। तीसरे में शनि है और वक्री भी हो रहे हैं, यानी कि नया काम मिल सकता है। कोई रुका हुआ कार्य आपका अटका हुआ कार्य था बिजनेस में, कोई पेमेंट अटक गई थी वो इस महीने वापस आ सकती है, या कोई काम हाथ से निकल गया था वो इस महीने वापस आ सकता है। वक्री शनि बहुत अच्छा प्रभाव देते हैं। केतु ग्यारहवें में है, ये थोड़ी प्रॉब्लम कभी कभी क्रिएट करते हैं। हो सकता है इस महीने भी आपकी कोई पेमेंट अटक जाए। ये जो पेमेंट अटकने का सिलसिला है धनु के लिए जो बिजनेस करते हैं, शायद चल रहा होगा कुछ समय से, भले आपकी पेमेंट आ जाती है, कुछ काम बाद में पूरा हो जाता हो, लेकिन अड़चनों के साथ अवश्य हो रहा होगा। इस महीने सबसे अच्छी चीज़ ये है कि आपके जो सप्तम के स्वामी हैं बुध, वो खुद सप्तम में आ जाएंगे चौबीस तारीख को, और भद्र नाम का पंचमहापुरुष योग और राजयोग बनाएंगे दो तरह के। तो महीने के अंत में आपके बिजनेस में अचानक से आपको लाभ मिल सकता है। सूर्य भी आपके सप्तम भाव में चौदह तारीख को आ जाएंगे और सूर्य नवम के स्वामी है, यानी कि भाग्य स्थान के स्वामी हैं, यानी कि महीने के मध्य भाग के बाद भाग्य का साथ भी मिलेगा। और आपके बिजनेस में कुछ सरकारी कार्य अटक रहे थे वो भी महीने के मध्य भाग के बाद आपके पूरे हो सकते हैं, क्योंकि सूर्य जो खुद सरकार के कारक है, सरकारी कार्यों के कारक है, वो सप्तम में आ जाएंगे। और बुध भी, क्योंकि बुध की युति भी फिर चौबीस तारीख के बाद भी सूर्य के साथ होगी। कुछ लिखा पढ़ी के कार्य आपके अटक रहे थे, कुछ डॉक्यूमेंट्स आपके गलत हो गए थे या कुछ डॉक्यूमेंट का काम अटक गया था, उन चीज़ों को पूरा करने के लिए भी महीना बहुत अच्छा है। ओवरऑल ये महीना सकारात्मकता दिखा रहा है। कुछ डिले अवश्य होगा केतु के कारण, लेकिन अदरवाइज ये महीना अच्छा है। सप्तम से ग्यारहवें में भी गुरु चांडाल योग बना है, यानी कि कुछ नयापन लाएंगे अपने बिजनेस में तो वो लाभ देगा। और सप्तम से दूसरे स्थान में मंगल शुक्र की युति है, यानी कि अनिश्चित जगहों से भी और अकस्मात जगहों से भी पैसा आपको आ सकता है। तो ये महीना ओवरऑल बिजनेस के लिए अच्छा है। डिले अवश्य रहेगा, रुकावटें थोड़ी बहुत अवश्य रहेंगी। पॉजिटिव्स क्या हो सकते हैं? जैसा मैं कहता आ रहा हूँ कि कुछ पुराना रुका हुआ कार्य आपका पूर्ण हो सकता है, कुछ कहीं पे आपको नुकसान हो गया था उसकी भरपाई हो सकती है। एक्साइटमेंट रहेगी, आपको नए नए आइडियाज़ आएंगे, बहुत प्रोडक्टिव कार्य कर पाएंगे। इवन नए इन्वेस्टर्स जो ढूंढ रहे थे उनके लिए एक अच्छा समय है। आ, कुछ लोग होते हैं अपने बिजनेस को और एक्सपेंड करना चाहते हैं, उनके लिए महीना अच्छा है। ओवरऑल शुभता दिख रही है, कुछ कंफ्यूजन चल रही थी वो भी दूर होगी। नेगेटिव, खर्चे बढ़ेंगे, खर्चे अवश्य आपके इस महीने बढ़ेंगे। अपने खर्चों पर कंट्रोल कीजिएगा, क्योंकि जो सप्तम से बारहवां स्थान है, लग्न से छठा स्थान है, वो काफ़ी एक्टिवेट रहेगा। पहले सूर्य रहेंगे, फिर बुध भी वहाँ पे आ जाएंगे। तो इस महीने बिजनेस में खर्चे बढ़ेंगे। और हाँ, अगर आपको सरकार से कोई नोटिस आया हुआ है, कोई अथॉरिटी से नोटिस ऑलरेडी आया हुआ है, कुछ टैक्स का आपका मामला है, कुछ और मामला है, लाइसेंस की प्रॉब्लम है, जीएसटी इनकम टैक्स की कोई प्रॉब्लम है या कुछ भी है, उसको ज़रूर इस महीने पूरा कर लीजिएगा, उसको टालिएगा मत, वरना आगे चलकर कोई प्रॉब्लम आ सकती है। ऐसा दिख रहा है कि महीने के मध्य भाग से पहले 14-15 तारीख से पहले आपको अथॉरिटीज़ की तरफ से कोई प्रॉब्लम्स आ सकती है। अगर आपका बिजनेस ऐसा है जहाँ पे आपको कई लाइसेंसेस लेने पड़ते हैं, परमिशंस लेनी पड़ती है, तो ये महीना थोड़ा मध्य भाग से पहले का कष्टकारी हो सकता है। अगर आप फर्नीचर से जुड़ा, इंटीरियर से जुड़ा, गारमेंट से जुड़ा, टेक्सटाइल से जुड़ा या यातायात से जुड़ा कुछ भी बिजनेस करते हैं तो ये महीना आपके लिए ओवरऑल अच्छा रहे। चलते हैं इनकम, इन्वेस्टमेंट, एक्सपेंसेस की तरफ। इन्वेस्टमेंट से शुरू करेंगे। शुरुआती दस दिन अच्छे हैं, स्पेशली अगर आप किसी के थ्रू इन्वेस्ट करते हैं। बीच के दस दिन आपको थोड़ा सा धैर्य रखना है, बड़ा अमाउंट बिल्कुल इन्वेस्ट मत कीजिएगा। जो अंतिम दस दिन है यहाँ पे एक्साइटमेंट और ओवर एक्साइटमेंट बहुत रहेगी, यहाँ पे गलत निर्णय ले सकते हैं, तो अंतिम दस दिनों में भी थोड़ा धैर्य आपको दिखाना है। आ, बात करते हैं इनकम की। देखिए जो लाभ स्थान है उसके स्वामी अष्टम में है, यानी कि शुक्र और मंगल के साथ है। ये अपने आप में एक लक्ष्मी योग बनता है, धन योग बनता है और अचानक से धन का लाभ इस महीने अवश्य हो सकता है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि केतु लाभ स्थान में है। जब तक केतु लाभ स्थान में आपके रहेंगे, यानी कि अक्टूबर के अंत तक, तब तक विघ्न अवश्य आएंगे पैसा कमाने में। तो स्मूथ अर्निंग नहीं होगी, थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स के साथ अर्निंग होगी। धन स्थान के स्वामी शनि वक्री हो रहे हैं, यानी कि अपने प्रयासों से आप बहुत धन अर्जित कर सकते हैं। और बृहस्पति क्योंकि लग्न को देखेंगे ही धन के कारक हैं, तो पैसा तो आप कमा सकते हैं, लेकिन ये वो महीना रहेगा जहाँ पे स्टेबल इनकम नहीं रहेगी। अचानक से पैसा आ जाया करेगा, फिर कुछ महीने कुछ टाइम के लिए रुक जाएगा और थोड़ा सा प्रयास ज़्यादा करना पड़ेगा पैसा कमाने के लिए। जहाँ तक खर्चों की बात है, क्योंकि बारहवें घर के स्वामी ही शुक्र के साथ बैठे और अष्टम में, यानी कि खर्चा तो बढ़ेगा। इस महीने आपको समझ ही नहीं आएगा आपका पैसा कहाँ गया। इतने सारे आपके अनिश्चित खर्चे होंगे और लोन आदि पे खर्चा होता हुआ दिख रहा है, कुछ आपके ईएमआई चल रहे थे उस पर अत्यधिक अतिरिक्त खर्चा हो सकता है। हो सकता है कुछ लोग उसको सेटल करने के बारे में सोचे तो उस पर भी थोड़ा सा ज़्यादा खर्चा होता हुआ दिख रहा है। वाहन पर, कंस्ट्रक्शन पर, घर की रंगत पर, घर के इंटीरियर्स पर, इन सब चीज़ों पे खर्चा होता हुआ दिख रहा है। और इसके साथ ही दवाइयों पर और घर के वरिष्ठ सदस्यों पर थोड़ा सा खर्चा इस महीने ज़्यादा हो सकता है। खर्चा इस महीने आपका काफ़ी ज़्यादा रहेगा। चलते हैं लव एंड रिलेशनशिप की तरफ। जहाँ तक नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की बात है, अगर बातचीत बंद हो गई थी, ख़त्म हो गई थी, तो ये महीना ठीक है, संभावना उसकी बन सकती है कि महीने के मध्य भाग में या अंत तक आते आते चीज़ें ठीक हो जाएंगी, लेकिन प्रयास थोड़े करने पड़ेंगे और हो सकता है कुछ फ्रेंड्स की भी आपको मदद उसमें लगे। जहाँ तक नए रिलेशनशिप की बात है, उसकी भी संभावना इस महीने पूर्ण दिख रही है। और ये भी संभावना है कि ऑलरेडी आपका कोई रिलेशनशिप था और रिसेंटली ब्रेकअप अगर हो गया था तो वो चीज़ें भी दोबारा ठीक हो सकती है, क्योंकि एक वक्री ग्रह का प्रभाव पंचम पे आ जाएगा, यानी कि शनि महाराज का सत्रह तारीख को। तो ये महीना नया रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए भी अच्छा है।
जहाँ तक जो लोग रिलेशनशिप में उनकी बात है, देखिए प्रॉब्लम्स चलती रहेंगी। कारण क्या है, एक तो पंचम में राहु है, यानी कि विश्वास की कमी रहेगी, ये उनकी बात कर रहा हूँ जो ऑलरेडी रिलेशनशिप में है। दूसरा, पंचम के स्वामी मंगल भी आठवें घर में है, यहाँ से भी अनिश्चितता दिख रही है, क्योंकि मंगल पंचम के स्वामी हैं और शुक्र के साथ बैठे हैं। मे बी फिजिकल इंटीमेसी बहुत रहे, लेकिन विश्वास की कमी रहेगी, एक दूसरे पर विश्वास नहीं कर पाएंगे, एक दूसरे पर ट्रस्ट नहीं होगा। और क्योंकि शनि की दृष्टि भी पंचम पे है, तो भले ही नया रिलेशनशिप स्टार्ट हो जाए, लेकिन जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं उनके लिए वो समय थोड़ा सेंसिटिव रहेगा। तो सत्रह तारीख के तीन चार दिन इधर, तीन चार दिन उधर, थोड़ा सा धैर्य रखिएगा, कुछ भी जल्दबाजी में नहीं कीजिएगा और कम्युनिकेशन पर बहुत ध्यान देना है। इस महीने आपको किन चीज़ों पर ज़्यादा फोकस करना है? आपको स्टेबिलिटी पर फोकस करना है, आपको अपने बिजनेस के फ्यूचर पर सॉरी अपने रिलेशनशिप के फ्यूचर पर फोकस करना है और इसके साथ ही जो इनसिक्योरिटीज़ हैं आपकी, उन चीज़ों को एड्रेस करना है और अपने रिलेशनशिप को आपको आगे लेके जाना है। नेगेटिव पॉइंट्स इस महीने क्या हो सकते हैं आपकी तरफ से? आप बहुत कंट्रोलिंग हो जाएंगे और आपको ये पता भी नहीं चलेगा, उसका नकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। और इसके साथ ही बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रखना अपने रिलेशनशिप से, अपने पार्टनर से, वो भी इस महीने आपको थोड़ा परेशान करके जा सकता है। मैरिड लाइफ की तरफ चलते हैं। देखिए, सप्तम भाव वैसे तो चौदह पंद्रह तारीख तक पाप कर्तरी योग में रहेगा, सप्तम भाव मैरिड लाइफ का होता है। आ, कहीं ना कहीं वैवाहिक जीवन के कारक के लिए हमें शुक्र को भी देखना चाहिए, शुक्र भी अष्टम में है और सूर्य भी इस महीने चौदह पंद्रह तारीख के बाद सप्तम में ही आ जाएंगे। मैं कई बार बता चुका हूँ, सूर्य सेपरेटर होते हैं, तो जब सप्तम में आते हैं तो मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स लाते ही हैं। तो ये महीना मैरिड लाइफ के लिए बहुत अच्छा तो नहीं दिख रहा, प्रॉब्लम्स आएंगी, स्पेशली जैसे महीना आगे बढ़ता रहेगा वैसे प्रॉब्लम्स आती रहेंगी। और भी देखिए तो सप्तम से त्रिकोण स्थान में भी कौन ग्रह बैठे हैं, एक केतु बैठे हैं जो एक इमोशनल कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट कर सकते हैं, दूसरा शनि सप्तम से नवम में बैठे हैं और वो वक्री भी हो जाएंगे इस महीने, यानी कि ये महीना वैवाहिक जीवन के लिए बहुत अच्छा नहीं है। झगड़े होंगे, ईगो क्लैशेस बहुत होंगे। सूर्य जैसा मैंने कहा शुरू में भी कि सप्तम में आते ही प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं, भले ही वो आपके नवम स्थान के स्वामी हो, भले ही वो बिजनेस में आपको अच्छा दे दे, भले ही वो आपका आपको गौरवान्वित कर दे, आपको आपका नाम कर दे, लेकिन हर ग्रह अलग अलग चीज़ में अलग अलग प्रभाव देता है। तो वही ग्रह जो आपको मे बी कार्य क्षेत्र में रिकॉग्निशन दे, लेकिन वही ग्रह सूर्य चौदह पंद्रह तारीख के बाद मैरिड लाइफ पे बहुत प्रॉब्लम ला सकता है। तो ये महीना मैरिड लाइफ के लिए अच्छा नहीं है। जिनकी ऑलरेडी मैरिड लाइफ अच्छी नहीं चल रही थी, ऑलरेडी सब कुछ ट्राई कर चुके थे, तो वो ये वो महीना है जहाँ पे डाइवोर्स तक बात पहुँच सकती है, या वो जो चीज़ें होती हैं वो इनिशिएट हो सकती हैं, लीगल प्रोसीडिंग्स इनिशिएट हो सकती हैं, क्योंकि सूर्य सप्तम में आ रहे हैं, सूर्य सरकार के कारक है, सरकारी कार्यों के कारक है। और ये भी नहीं भूलना चाहिए, बुध भी महीने के अंत में सप्तम में आ जाएंगे। बुध एडवोकेट्स और इन सब चीज़ों के कारक है। तो जो ऑलरेडी डिसाइड कर रहे थे या सोच रहे थे डाइवोर्स के बारे में, हो सकता है ये महीना उन चीज़ों को आगे लेकर जाए। तो महीना मैरिड लाइफ के लिए बहुत अच्छा नहीं है। कोशिश क्या करना है आपको, आपको कोशिश करनी है कि धैर्य रखें, आपको कोशिश करनी है कि समझें अपने लाइफ पार्टनर को, और आपकी कोशिश करनी है कि गुस्सा अपनी साइड से ना हो। नेगेटिव क्या होगा, पैसों को लेकर बहुत बहस होगी, ईगो क्लैशेस बहुत ज़्यादा होंगे और इसके साथ ही दोनों ही साइड से बातें छुपाई जाएंगी और उसके कारण भी प्रॉब्लम्स अवश्य होंगी। महीना मैरिड लाइफ के लिए अच्छा नहीं है। स्टूडेंट्स, शुरुआत करेंगे एग्जाम से। शुरुआती दस दिन ठीक है, यहाँ पे शॉर्टकट्स मत लीजिएगा वरना प्रॉब्लम होगी। बीच के दस दिन तो बहुत अच्छे हैं, यहाँ पे अच्छा ही आपका रिजल्ट रहेगा। अंतिम दस दिन में मन बहुत विचलित रहेगा, परेशान रहेगा, तो जो अंतिम दस दिन है रिजल्ट या एग्जाम के लिए बहुत अच्छे नहीं है। स्टूडेंट्स के लिए ओवरऑल ये महीना मिला जुला है। कारण क्या है कि एक तो पंचम के स्वामी मंगल हैं, वो अष्टम में रहेंगे और नीच के रहेंगे। ठीक है, रिसर्च बेस्ड जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए समय अच्छा है, लेकिन स्टूडेंट्स ओवरऑल बहुत कंफ्यूज से रहेंगे और क्योंकि शुक्र के साथ भी उनकी युति हो जाएगी तो मन बहुत जगहों पर भागेगा, रोमांस की तरफ, बाकी सारी चीज़ों की तरफ बहुत मन आपका आकर्षित रहेगा। और क्योंकि राहु भी पंचम में है, ये भी गलत जगहों पर स्टूडेंट्स का मन लेकर जाता है, तो थोड़ा सा आपको अपने मन पर कंट्रोल करना पड़ेगा। ये महीना जितना आप धैर्य रखेंगे, आप मॉरली करेक्ट रहेंगे, आप पूजा पाठ करेंगे, आप ध्यान लगाएंगे, आप गलत संगत से बचेंगे, उतना आपके लिए ठीक रहेगा। जहां इन सारी चीज़ों में आप इन्वॉल्व हुए वहीं पे आपके लिए थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। तो स्टूडेंट्स को यही कहूँगा कि थोड़ा सा इस महीने ध्यान दें, धैर्य रखें, कहीं ना कहीं अपनी संगत पर आपको इस महीने बहुत काम करना ही पड़ेगा। सेहत की बात करते हैं। सेहत के लिए महीना ओवरऑल ठीक है, क्योंकि अब लग्न के स्वामी भी अच्छी स्थिति में आ जाएंगे, यानी कि बृहस्पति, क्योंकि बाकी सारे ग्रहों का प्रभाव हट जाएगा और लग्न के स्वामी की दृष्टि लग्न पर रहेगी, तो चीज़ें सेहत के हिसाब से इस महीने इंप्रूव होती हुई दिख रही हैं। लेकिन ओवरऑल फिर भी पेट की problem, digestive disorders, skin disorders और जिनको थायराइड की प्रॉब्लम है या गले की प्रॉब्लम रहती है उनके लिए महीना थोड़ा कष्टकारी रहेगा जैसे जैसे महीना आगे बढ़ेगा। इसके साथ ही प्राइवेट पार्ट से जुड़ी प्रॉब्लम्स और इन्फेक्शंस आपको इस महीने तंग करेंगे। महीने के जो शुरुआती दस दिन है यहाँ पे डायबिटीज़ जिनको है दिक्कत रहेगी और स्किन डिसऑर्डर्स और हार्मोनल प्रॉब्लम्स। जो महीने के बीच के दस दिन है यहाँ पे खाने के कारण प्रॉब्लम हो सकती है, कुछ उल्टा सीधा आपने खा लिया तो प्रॉब्लम होगी। और इसके साथ ही नसों की प्रॉब्लम, आँखों की प्रॉब्लम। जो महीने के अंतिम दस दिन है लोअर बैक में दर्द रहेगा, जिनको सियाटिका का इशू है उनको दिक्कत ज़्यादा हो सकती है और वाटर रिटेंशन की प्रॉब्लम और लिवर की प्रॉब्लम ज़्यादा तंग करेगी। उपाय की बात कर लेते हैं। सरल उपाय आपको करना है, महीने के शुरुआती किसी भी दिन में कर लीजिएगा या प्रथम बृहस्पतिवार को कर लीजिएगा। आपको शिव मंदिर जाना है, शिवलिंग का आपको दूध से अभिषेक करना है, पूरे परिवार का, शिव परिवार का दूध से अभिषेक करके फिर सामान्य जल से या गंगा जल से अभिषेक करना है। शिवलिंग पर कुछ बेलपत्र अर्पण करने हैं और मंदिर में शिव चालीसा की पुस्तकें आपको दान में देनी है और इसके साथ ही आपको घर में बनी खीर का भोग लगाना है और कुछ दक्षिणा देके आनी। जो विदेश में रहते हैं या मंदिर नहीं जा सकते, जितना आप अपने घर में रह के कर सकते हैं उतना कीजिएगा। आशा करता हूँ कि वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।